भारत माता की कारकम्य उपस्थित राजस्थान के आदर्निय मुख्यमंत्री श्रिमान अशोक गहलोजी मद्द प्रदेश के गववनर और आदीवासी समाझ के बहुत बंडे नेता श्रिमंगु भाई पटेल, गुजरात के मुख्यमंत्री श्रिपुपेंद्र भाई पटेल मद्र प्रदेश के मुख मंत्री स्रीमान सिवराशी जी चौवान मंत्री परिशद के मेरे सहयोगी स्री फगन सिग कुलस्ते जी स्री अर्जुन मेगभाल जी विभिन संगढणों के प्रमुख व्यक्तित्व सांसद गण, विधाएक गण और मेरे पुराने मित्र आदिवासी समाज की सेवा में जिन्होंने अपना जीवन समर्पित किया है ऐसे भाई महेश जी और विशाल संगह में पधारे आए दूर सुदूर से मानगंद धाम आये हुए मेरे प्यारे आदिवासी भाई और बहनों मेरे लिए खुशी की बात है कि मुझे आज फिर एक बार मानगंद की इस पवित्र धर्ती पर आकर के सर जुकाने का उसर मिला है मुख्यमंत्री के नाते असोग जी और हम साथ साथ काम करते रहे और असोग जी हमारी जो मुख्यमंत्रियों की जमात थी है उसमें सबसे सीनियर थे सबसे सीनियर मुख्यमंत्रियों में है और अभी भी हम जो मंच में बैटे हैं उसमें भी असोग जी सीनियर मुख्यमंत्रियों में से एक है उनका यहा आना इस कारका में उपत्र रेना साथियों आजादी के अमरत महोसों में हम सभी का मानगर धाम आना यह हम सब के लिए प्रेरख है हमारे लिए सुखद है मानगर धाम जन जातिय वीर विरांगनाओं के तप त्याग तपस्या और देश भक्ति का प्रतिबिम्म है यह राजस्तान गुजरात मद्द प्रदेश और महराष्ट्र के लोगों की साजी विरासत है परसों यहने 30 अक्तूबर को गोविन गुरुजी की पुन्निती थी थी मैं सभी देश वास्यों की तरप से गोविन गुरुजी को पुनह स्ध्धांजली अर्पित करता हूँ मैं गोविन गुरुजी की तप तपस्या उनके विचारों और आदर्शों को प्रनाम करता हूँ भाई और बेनों गुजरात का मुख्यमंत्री रहते हुए मानगड का जो ख्षेत्र गुजरात में पढ़ता है मुझे उसकी सेवा का सौभागी मिला था उसी ख्षेत्र में गोविन गुरु ने अपने जीवन के अंतिम बर्ष भी बिताए थे उनकी उर्जाओं की सिक्षाएं आज भी इस मिट्टी में महसूस की जा रही है मैं विशेश लुप से हमारे कटारा एक अनक्मल जी का और यहां के समाज का भी आज सर जुका करके नमन करना चाहता हूँ जब मैं पहले आता था एक पूरा बिरान शेत्र था और मैंने अगर किया था वन महसूस के द्वारा आज मुझे इतना संतोस हुआ चाहरों तरब मुझे हर्याली नजर आ रही है आपने पूरे स्रद्धाबाव से वन विकास के लिए जो काम किया है इस खेत्र को जिस प्रकार चे हरा भरा बना दिया है मैं इसके लिए यहां के सभी साथियों का रुदर से आज मैं अभिनंदन करता हूँ साथियों उस खेत्र में जब विकास हुआ जब सडके बनी तो वहां के लोगों का जीवन तो बैतार हुआ ही गोविन गुरु की सिख्षाओं का भी विस्तार हुआ साथियों गोविन गुरु जैसे महान सोतंतरता सेनानी भारत की परंपराओं के भारत के आदर्शों के प्रतिनिदी थे वो किसी रियासत के राजा नहीं थे लेकिन फिर भी वो लाखो लाखो आदिवासियों के नायक थे अपने जीवन में उन्होंने अपना परिवार खो दिया लेकिन हौसला कभी नहीं खोया उन्होंने हर आदिवासी को हर कमजोर गरीब और भारतवासी को अपना परिवार बनाया गोविन गुरू ने अगर आदिवासी समाज के शोशन के खिलाब अंग्रेजी हुकुमत से संगर्ष का बिगुल्फुका तो साथ ही अपने समाज की बुराईयों के खिलाब भी उन्होंने लड़ाई लड़ी थी वो एक समाज सुधारक भी थे वो एक अध्यात्विक गुरू भी थे वो एक संत भी थे वो एक लोकनेता भी थे उनके जीवन में हमें साहस शौरिय के जितने महान दर्षन होते हैं उतना ही उचा उनका दार्षनिक और बौदिक चिंतन भी था गोविन गुरू का वो चिंतन वो बोद आज भी उनकी धुणी के रूप में मानगर धाम में अखंड रूप से पदिप्त हो रहा है और उनकी संपसभा देखे शब्द भी कितना मार्मिक है संपसभा समाज के हर तपके में संपभाव प्रेदा हो इसलिए उन्होंने संपसभा के आदर्ष आज भी एक जुड़ता प्रेम और भाईचारा की प्रेना दे रहे है उनके भगत अन्वियाई आज भी भारत की आध्धात्मिकता को आगे बढ़ा रहे है साथियो शत्रा नवंबर उन्डिसो तेरा को मानगेड में जो नर्समुहार हुआ वो अंग्रेजी हकुमत की कुरूरता की प्राकास्टा थी एक और आज़ादी में निष्ठा रखने वाले भोले भाले आदिवासी भाई भेन तो दूसरी और दुनिया को गुलाम बनाने की सोच मानगेड की इस पाहडी पर अंग्रेजी हकुमत ने देड़ हजार से जादा युवाओं बुजरगों महिलाओं को घेर करके उन्हें मौत के घाट उतार दिया अब कल्पना कर सकते हैं एक साथ डेड़ हजार से जादा लोगों की जधन्य हत्या करने का पाथ किया गया दुर्भाग्य से आदिवासी समाज के इस संगर्स और बलिदान को आजादी के बाद लिखे गए इतिहास में जो जगह मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिली आजादी के अमरित महोसों में आदेश उस कमी को पूरा कर रहा है आदेश उस दसकों पहले की भूल को सुधार रहा है साथियो भारत का अतीत भारत का इतिहास भारत का वर्तमान और भारत का भविश्य आदिवासी समाज के बिना पूरा नहीं होता हमारी आजादी की लड़ाई का भी पग पग इतिहास का पन्ना पन्ना आदिवासी विर्ता से भरा पड़ा है 1857 की क्रांती से भी पहले विदेशी हिकुमत के खिलाब आदिवासी समाजने संगराम का ब्युगल फूका था 1780 में संथाल में तिलका माजी के नेत्रुत में दामिन सत्यागर लड़ा गया था दामिन सग्राब लड़ा गया था 1832 में बुधू भगत के नेत्रुत में देश लरका आंदोलन का गवाँ बना 1855 में आजादी की यही ज्वाला सिधू काना कांती की रूप में जलूठी इसी तरह भगवान बिर्शा मुंडा ने लाखो आदिवास्यों में क्रांती की ज्वाला प्रज्वलित की वो बहुत कम आयू में चले गए लेकिन उनकी उर्जा उनकी देश भक्ती और उनका होसला ताना भगत आंदोलन जैसी क्रांतियों का आधार बना साथ क्यों गुलामी के शुरूवाती सदियों से लेकर विश्वी सदि तक आप ऐसा कोई भी कालखंड नहीं देखेंगे जब आदिवासी समाज ने स्वाधिन्ता संग्राम की मशाल को थामे न रखाओ आंद्र प्रदेश में अल्नूरी सीता राम राम राजु गारू के नेत्रुतों में आदिवासी समाज ने रंपा क्रांति को एक नई धार दे दी थी और राजस्थान की धर्ती तो उससे भी बहुत पहले ही आदिवासी समाज की देश भक्ती की गवार ही है इसी धर्ती पर हमारे आदिवासी भाई बहन महाराणा प्रताप के साथ उनकी ताकत बन करके खड़े हुए थे साथियों हम आदिवासी समाज के बजिदानों के रणी है हम उनके योगदान के रणी है इस समाज के इसने प्रक्तिस से लेकर परियाबरन तक संस्कृति से लेकर परंपराव तक भारत के चरित्र को सहजा और संजोया है आज समय है कि देश इस रण के लिए इस योगदान के लिए आदिवासी समाज की सेवा कर उनका धन्यवाद करे बीटे आठ वर्सों से यही भावना हमारे प्रयासों को उर्जा देती रही है आज से कुछ दिन बाद ही पंदरा नमंबर को भगवान बिर्सा मुंडा की जैन्ती पर देश जन जातिय गवरव दिवस मनाएगा आदिवासी समाज के अतीत और इतिहास को जन जन तक पहुँचाने के लिए आज देश भर में आदिवासी स्वतंत्रता सेनानियों को समर्पित विशेश मुझ्यम बनाए जा रहे हैं जिस भग्य विरासत से हमारी पीडियां बंचित रह रही थी वो अब उनके चिंतन का उनकी सोच का और उनकी प्रिणाव का हिस्सा बनेगी भाईयों बहनों देश में आदिवासी समाज का विस्तार और उसकी भूमी का इतनी बड़ी है कि हमें उसके लिए समर्पित भाव से काम करने की जरूरत है राजत्तान और गुजरात से लेकर पुर्वत्तर और उडिसा तक विविदता से भरे आदिवासी समाज की सेवा के लिए आदेश स्पस्ट नितियों के साथ काम कर रहा है वन बंदू कल्न्यार योजना के जरिये अजन जाती है आबादी को पानी बिजली शिक्षा स्वास और रोजगार के अवसरों से जोड़ा जा रहा है आज देश में वन खेत्र भी बढ़ रहे हैं वन संपदा भी सुरुचित की जा रही हैं और साथ ही आदिवासी खेत्र डिजिटल इंडिया से भी जूड़ रहे हैं पारम पारिक कौसल के साथ साथ आदिवासी युवाओं को आतुनिक शिक्षा के भी अवसर मिले इसके लिए एक लव्य आदिवासी विद्धाले भी खोले जा रहे हैं यहां इस कायरकम के बाद मैं जामुगोड़ा जा रहा हूँ जहां गोविन गुरुजी के नाम पर बनी उनिवर्सिटी के भग्वे प्रशासनिक केंपस का लोकारपन करूँगा साथ क्यों आज आपके बीच आया हूँ ते एक और बात भी मेरा बताने का मन करता है आपने देखा होगा कल शाम ही मुझे अमदाबाद से उदाइपूर ब्राडगेज लाइन पर चलने वाली ट्रेन को हरी जंडी दिखाने का आउसर मिला है तीन सो किलोमेटर लंबी इस रेल लाइन का ब्राडगेज में बदलना राजस्थान के हमारे भाई और बहनों के लिए भी बहुत महत्वकूर है इस परिवर्तन से राजस्थान के अनेक आदिवासिक शेत्र गुझरात के आदिवासिक शेत्रों से जुड़ जाएंगे इस नई रेल लाइन से राजस्थान के टुरिजम को भी बड़ा लाब होगा यहां के आउद्यों की विकास में भी मदद मिलेगी इससे युवाओं को रोजगार की भी नई संभावना ये बड़ेगी साथियों अभी हां मानगर दाम के संपन विकास के चर्चा भी हुई है मानगर दाम के भग्य विस्तार की प्रबलिच्छा हम सभी में है इसके लिए राजस्तान, गुजरात, मदब देश और माहराश को मिलकर काम करने की आवशक्ता है मेरे याद चारों राज्य और सरकारों से आगर है कि इस दिशा में विस्तुत चर्चा करे एक रोड मेप तयार करे ताकि गोविन गुरुजी का इस बृति स्थल भी पूरे विश्व में अपी पहचान बनाए मुझे विश्वास है मानगर धाम का विकास इस खेत्र को नई पीडी के लिए पेरेना का एक जागरत स्थल बनाएगा और मैं ये विश्वास दिलाता हूँ क्योंकि कई दिनों से हमारी चर्चा चल रही है जितना जल्दी जितना जादा खेत्र हम निर्धारित करेंगे तो फिर सम मिलकर के और भारत सरकार के नित्रुतों में हम इसको और अधिक विकास कर सकते हैं इसको कोई राष्टियस मारक कह सकता है कोई संकलित विवस्ता कह सकता है नाम तो कोई भी देगेगे लेकिन भारत सरकार और इन चार राज्यों के जनजातिय समाज का सीधा समन्ध है इन चारों राज्यों ने और भारत सरकार ने मिल करके इसको और नहीं उचायों पर ले जाना है उद्धिशा में भारत सरकार पुरी तरा कमिटेड है, मैं फिर एक बार आप सब को बहुत-बहुत सुब कामणाई दिता हूँ, गोविन गुरू के स्रीचरणों में प्रणाम करता हूँ, उनकी धुनी से मिली हुई प्रेणा से, आधिवासी समाज के कल्यान का संकल्प ले कर के हम सभी निकले, यही मेरी आप सबसे प्रासना है, बहुत-बहुत धन्यवाद